नमस्ते अशोग जी आज का मारा विशेप्पन है आर्पी डव्ड एक्ट से लिएटे हम से पूछना चाहेंगे कि जो वे दिव्यांग जन हैं बहने हैं भाई हैं उनके साथ कभी-कभी ऐसा होता है कि जो डॉमिनेटिंग पोजिशन होती हैं वो उनके साथ उत्पीरंग करती हैं हम पूछना चाहेंगे कि ऐसे में वे क्या कर सकते हैं जब सामानी व्यक्तियों के साथ अपराद कारित हो रहे हैं तो दिव्यांग जन तो वीकर सिर्चन है कमजूर शेणी हिस समास के हैं उसके साथ ज्यादा त्याचार भी होता है ज्यादा उत्पीरंग भी होता है परन्तु जिस तरह से जो महिलाएं हैं वे चाहें शर्म बस लज्जा बस मर्यादा बस या जिन संस्कारों पली हैं उसके अधिन रहते विया उत्पीरंग होता है इसके बावजूद अपनी जुबां बंद रखती हैं नहीं कहते हैं परन्तो गांधीजी ने कहा था अत्याचार सेना भी पाप है हमको आवाज उठानी ही पड़ेगी अब यहां पहले समझना पड़ेगा दॉमिनिटिंग पॉजिशन में काउन है जो आर्पी डपूडी एक की सेक्शन नाइन्टी टू दी विया कहती है कि बीं इन पॉजिशन तो डॉमिनेट दा विल आफ अचाइड और अवोमें कि डिसेबिलिटी एंड यूजिज इस पॉजिशन तू एक्सप्लाइट सेक्श्वर आपने डॉमिनिट वर्ड यूज किया शुरू ने डॉमिनिट क्या है डॉमिनेट का अर्थ यह होता है कि अईसा अधिति जो अगले की इच्छा को प्रभाविक करने में समर्थ है वह कैसे भी बहला कर फुसला कर या अपनी शक्ति का उप्योग करके उसकी इच्छा की विपरीत कारे करवा सकेगा मालीजे कोई दिव्यांग जन है कहीं नौकरी खर रहा है तो डॉमिनेटिंग पोजिशन जो ऑफिसर है उसका बॉस या जो उसे सीनियर है वो डॉमिनेटिंग पोजिशन में आएगा मैं रॉमिनेट कर सकता है उसकी बिलकूँ एक उदार देता हूँ अक्सर ऐसा होता है जब हम आप कहते है किसी को भाईया आप वह जा रहे हो हमारे इस बच्चे को भी लेके जाना है विश्वासिक संबंद आपके है कि उस विश्वास को तोड़ते हुए तो कि जो दिव्यांग है ना वो ऐसे स्थिति में नहीं है कि वहां उसका विरूद कर सकते हैं तो आइसे जो नीरर एंडियर हैं नजदी कि रिष्चेदार हैं या घर के भी लोग उसमें शामिल हो सकते हैं यह आप वाध ही होता है इघर के लोग शामिल हों पर अधु फिर दिवी तो ऐसे रोग डॉमिनिटिंग पोजिशन होते हैं आ आइवाओ